इस वीडियो में हम Average औसत के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे। ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में बार बार रिपीट किए जाते हैं। हम ऐसे क्वेश्चन को बनाने का बहुत ही आसान तरीका सीखेंगे जिससे आप कम से कम समय में ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन के ऑल पे क्लिक कर ले ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रथम 80 प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा। यहाँ पे बोला गया है प्राकृतिक संख्या का औसत निकालने के लिए। प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं? जो एक से शुरू होता है, एक, दो, तीन, चार, इस तरह अनंत तक जाता है। पर यहाँ पे हमें निकालना है प्रथम 80 प्राकृतिक संख्याओं का औसत। एक से लेके 80 तक के प्राकृतिक संख्याओं का औसत हमें निकालना है। हमने सबसे पहले बेसिक क्वेश्चन लिया है, उसके बाद हम वर्गों का औसत भी निकालना सीखेंगे। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम एक फॉर्मूले का यूज करेंगे, फर्स्ट प्लस लास्ट बटा में दो, इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। यहाँ पे पहला नंबर है एक, लास्ट नंबर है यहाँ पे 80, तो एक और 80 को जोड़ेंगे, वन प्लस अस्सी बटा में दो, तो हमें यहाँ पे मिलेगा इक्यासी बटा में दो। इसे सॉल्व करने पे हमें मिलेगा चालीस दशमलव पाँच। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। मतलब एक से लेके अस्सी तक के प्राकृतिक संख्याओं का औसत कितना होगा, चालीस दशमलव पाँच होगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन को आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि लगातार बीस तक की प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा। यहाँ पे हम एक फॉर्मूले का यूज करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। यहाँ पर प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत निकालना है तो फॉर्मूला होगा हमारा n plus one into two n plus one बटा में सिक्स। इस फॉर्मूले का यूज करके हम ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। संख्याएं कितनी है, लगातार 20 तक की प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत बोला गया है, तो 1 से लेकर 20 तक की जितनी संख्या है उनका औसत निकालना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, n का मान हमारा क्या होगा, n का मान होगा 20, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 20 प्लस वन, ये होगा ब्रैकेट में, यहाँ पे दो गुना n बोला गया है तो 20 गुना दो करेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेगा 40 प्लस वन, ये ब्रैकेट में होगा बटा में सिक्स। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, 20 प्लस वन इक्कीस गुना चालीस प्लस वन इकतालीस बटा में छः। इसे तीन से कटा सकते हैं, तीन दूनी छः, तीन सते इक्कीस। यहाँ पे हम इसे गुना करेंगे इकतालीस और सात को, तो सात एकम सात, सात चौका अट्ठाईस, दो सौ सतासी बटा में दो होगा। इसे सॉल्व करने पे हमें मिलेगा एक सौ तियालीस दशमलव पाँच। ये हो जाएगा बीस तक के प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर वर्गों का औसत पूछा जाए तो आप इस फॉर्मूले का यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
इस क्वेश्चन में बोला गया है कि प्रथम 16 प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत क्या होगा। यहाँ पे घनों का औसत पूछा गया है, तो यहाँ पे हम एक फॉर्मूले का यूज करेंगे, n into n plus one का होल स्क्वायर बटा में फोर। एन का वैल्यू क्या है, एन का मान होगा यहाँ पे 16, तो 16 लिखेंगे। उसके बाद 16 प्लस वन करेंगे, मतलब यहाँ पे गुना 17 का स्क्वायर होगा बटा में चार, तो चार से 16 चार बार में कट जाएगा। यहाँ पे 17 का स्क्वायर है और चार है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे चार गुना सत्रह का स्क्वायर होता है दो सौ नवासी, तो चार गुना दो सौ नवासी करेंगे तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा ग्यारह सौ छप्पन। ग्यारह सौ छप्पन जो है वो हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, मतलब कि सोलह प्राकृतिक संख्याओं के घनों का औसत हो जाएगा ग्यारह सौ छप्पन, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। अगला टाइप है हमारा प्रथम इक्यावन सम संख्याओं का औसत क्या है। यहाँ पे सम संख्या बोला गया है। सम संख्या हम किसे कहते हैं, दो, चार, छः, आठ, ये सभी संख्याएं सम संख्या है। यहाँ पे हमें प्रथम इक्यावन सम संख्याओं का औसत निकालना है। प्रथम इक्यावन सम संख्या का मतलब क्या है कि अगर हम प्रथम इक्यावन संख्या लेंगे तो यहाँ पे इक्यावन गुना दो करना पड़ेगा तो हो जाएगा एक सौ दो। इस एक सौ दो संख्या में इक्यावन सम संख्या होगा और इक्यावन विषम संख्या होगा। अगर बोला जाता कि इक्यावन तक सम संख्याओं का औसत क्या है तो हम इक्यावन लास्ट नंबर लेते, तो यहाँ पे हम टोटल संख्या एक सौ दो लेंगे जिसमें इक्यावन सम संख्या होगा और इक्यावन विषम संख्या होगा। यहाँ पे भी हम वही फॉर्मूले का यूज करेंगे, फर्स्ट प्लस लास्ट बटा में दो। पहला नंबर होगा दो तो लिखेंगे दो प्लस लास्ट नंबर कौन सा होगा एक सौ दो, तो यहाँ पे लिखेंगे एक सौ दो बटा में करेंगे दो। यहाँ पे एक सौ दो और दो जोड़ेंगे तो एक सौ चार बटा में दो, ये दो से कटेगा, दो पचे दस, दो दूनी चार, बावन हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। प्रथम इक्यावन सम संख्याओं का औसत क्या होगा, बावन होगा, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि लगातार छियालीस तक के सम संख्याओं का औसत क्या होगा। यहाँ पे हमें छियालीस तक ही सम संख्याओं का औसत निकालना है, तो लास्ट नंबर यहाँ पे हम छियालीस ले सकते हैं। और पहला नंबर कौन सा होगा, फर्स्ट नंबर होगा हमारे पास दो। अगर बोला जाता है कि प्रथम छियालीस सम संख्याओं का औसत, तो छियालीस गुना दो करते, जो आता वो हमारा लास्ट नंबर होता। तो यहाँ पे हम फर्स्ट प्लस लास्ट करेंगे, दो प्लस छियालीस करेंगे बटा में दो करेंगे। छियालीस और दो होता है अड़तालीस बटा में दो, ये चौबीस बार में कट जाएगा, चौबीस हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। मतलब लगातार छियालीस तक के सम संख्या का औसत कितना होगा, चौबीस होगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन को आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि प्रथम बारह तक के सम संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा। यहाँ पे बोला गया है कि प्रथम बारह तक के सम संख्याओं के वर्गों का योग क्या होगा। तो यहाँ पे लास्ट नंबर बारह ही लेंगे क्योंकि बारह तक ही हमें निकालना है। यहाँ पे वर्गों का औसत निकालना है तो यहाँ पे हम एक फॉर्मूले का यूज करेंगे, n plus one into n plus two बटा में थ्री। ये सारे फॉर्मूले आप नोट करके रख सकते हैं। इन सभी फॉर्मूले का यूज करके आप ऐसे क्वेश्चन को कम से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे n का मान है बारह, तो बारह प्लस वन करना है तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा तेरह गुना, यहाँ पे बारह प्लस दो करना है तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा चौदह बटा में तीन। तेरह गुना चौदह करने पे मिलेगा एक सौ बिरासी बटा में तीन। इसे सॉल्व करने पे मिलेगा छियासठ दशमलव छः छः। आप इसे छियासठ दशमलव सिक्स सेवन भी लिख सकते हैं। ऑप्शन बी में दिया गया है छियासठ दशमलव सिक्स सिक्स, तो ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। इस तरह आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि प्रथम पंद्रह विषम संख्याओं का औसत क्या है। यहाँ पे प्रथम पंद्रह विषम संख्या बोला गया है तो हम पंद्रह गुना दो करेंगे तो हमें मिलेगा तीस। इस तीस में पंद्रह सम संख्या होंगे और पंद्रह विषम संख्या होंगे। क्योंकि यहाँ पे प्रथम पंद्रह विषम संख्या बोला गया है इसीलिए हमने दो का गुना किया है। तो यहाँ पे हमारा लास्ट नंबर कौन सा होगा, तीस हम नहीं ले सकते, तीस एक सम संख्या है। यहाँ पे विषम संख्या का औसत निकालना है तो हम लास्ट नंबर लेंगे यहाँ पे उनतीस। लास्ट नंबर हो जाएगा उनतीस और फर्स्ट नंबर है हमारे पास एक, तो एक प्लस उनतीस करेंगे, फर्स्ट प्लस लास्ट करेंगे, बटा में दो लिखेंगे। उनतीस और एक होता है तीस, बटा में दो करेंगे, पंद्रह बार में कट जाएगा, पंद्रह हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। मतलब प्रथम पंद्रह विषम संख्याओं का औसत होगा पंद्रह, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह आप ऐसे क्वेश्चन को कम से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि एक सौ तक के सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। यहाँ पे बोला गया है एक सौ तक के सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। तो 100 हम लास्ट नंबर नहीं ले सकते। अगर प्रथम 100 विषम संख्याओं का औसत बोला जाता तो 100 में हम दो का गुना करते तो हमें 200 मिलता, उसमें 100 सम संख्या होता और 100 विषम संख्या होता। पर यहाँ पे 100 तक के सभी विषम संख्याओं का औसत बोला गया है तो लास्ट नंबर हम 100 नहीं लेंगे, हम लेंगे निन्यानवे। निन्यानवे एक विषम संख्या है और फर्स्ट नंबर हमारे पास क्या होगा, एक होगा। तो यहाँ पे हम करेंगे फर्स्ट प्लस लास्ट बटा में दो। पहला नंबर है एक प्लस अंतिम नंबर है निन्यानवे बटा में करेंगे दो। यहाँ पे निन्यानवे प्लस वन हो जाएगा एक सौ बटा में दो, ये पचास बार में कट जाएगा, पचास हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह आप ऐसे क्वेश्चन को कम से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि प्रथम दस तक के विषम संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा। यहाँ पे दस तक संख्या दी गई है जो विषम संख्या है। बोला गया है कि इनके वर्गों का औसत क्या होगा। तो यहाँ पे हम फॉर्मूले का यूज करेंगे क्योंकि वर्गों का औसत बोला गया है, तो n into n plus two बटा में थ्री, ये हो जाएगा हमारा फॉर्मूला। यहाँ पे हम n का मान दस नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ पे विषम संख्या का वर्गों का औसत निकालना है। तो विषम संख्या कौन सा होगा, दस के पहले नौ विषम संख्या है तो n का मान होगा नौ, और यहाँ पे n के जगह पे लिखेंगे नौ गुना नौ प्लस दो करेंगे तो हमें मिलेगा ग्यारह बटा में करेंगे तीन, तीन सौ नौ तीन बार में कट जाएगा, ग्यारह गुना तीन होता है तैंतीस। तो प्रथम दस तक के विषम संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा, तैंतीस हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन अभी सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में बार बार रिपीट किए जाते हैं। आप इन सभी फॉर्मूले के जरिए आप ऐसे क्वेश्चन को कम से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं।